इस Missile Defense System के बारे में ऐसा बताया जाता है कि ये हमारे भारत का एक देशी S-PRO 100 Missile Defense System जैसा Aid Defense System होने वाला है जिसमें S-PRO 100 Missile Defense System जैसे ही बहुत सारी खूबियां होने वाली हैं ये सिस्टम हमारे देश के Multi-Lade Aid Defense System का एक हिस्सा होगा ये Missile Defense System, MR-SAM Missile Defense System और S-PRO 100 Missile Defense System के बीच फिट होगा MR-SAM Defense System की रेंज 70 किलोमेटर की है और S-PRO 100 Missile Defense System की मैक्समिन रेंज 400 किलोमेटर की है ये जो नए Missile Defense System होने वाला है इसकी मैक्समिन रेंज 350 किलोमेटर होने वाली है इस missile defense system इस्तिमाल की जाने वाली missiles भी हमारी Aster Mark II missile जैसे और Root Dram Anti-Radition missile जैसे ही dual pulse rocket motor का इस्तिमाल करेंगी इसी dual pulse rocket motor का इस्तिमाल हमारे Brack 8 extended range missile defense system में किया जाता है उसमें जो missiles इस्तिमाल की जाती है उनमें एक dual pulse rocket motor लगी होती है और अभी उनकी range को extend करने के लिए उसके साथ एक additional booster भी लगाया गया है जिससे उसकी range को काफी extend कर दिया गया है जो Brack 8 extended range missile defense system हमारा देश इस्तिमाल करता है उसमें जो टेकनोलोजिस लगाए गई हैं वो हमारे DRD दोरा develop की गई है उसमें जो dual pulse rocket motor लगाए गई है वो DRD दोरा develop की गई है इसके साथ ही ऐसा अंदाजा लगाया गया है कि इस missile के लिए एक बड़ा air frame इस्तिमाल किया जाएगा जिससे ये missile additional fuel कैरी कर पाएगी और इसके साथ ही इस missile में updated navigation system और command guidance system होगा जिससे अपने radar system के साथ ये communication को maintain कर पाएगी इसके साथ ही इसमें better data link system होगा जिससे ये battle management center के साथ जुड़ी रहेगी और सभी missiles एक दूसरे के साथ link में रहेगी क्योंकि हमारा DRD बराक 8 external range missile defense system के उपर पहले काम कर चुका है तो DRD के पास इस missile defense system को बनाने के लिए बहुत सरे technologies available है तो ऐसा हो सकता है कि इस test में इस missile defense system का test किया जाए जो कि हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा moral booster होगा लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि इस missile defense system के बारे में ऐसी जानकारी है कि इसके test चाहे कि अभी शुरू हो रहे है लेकिन इसकी induction में काफी time है इसकी induction date के बारे में ऐसी जानकारी है कि इसकी induction में 2023-2024 तक होगी तो चलिए भी इस missile defense system के बारे में डिटेल में जानते है 2019 में पहली बार DRDO के इस missile defense system को reveal किया गया था इसके बारे में तब ऐसी जानकारी दी गई थी कि ये missile defense system DRDO के missiles and strategic system MSS system का ही एक हिस्सा होगा जिसमें QRSAM, जिसमें DRDO दोरा ड्वेल्ट किया जाने वाले MRSAM, QRSAM और ballistic missile defense system जैसे program शामिल है इस missile defense system किया जाने के बाद हमारे देश का जो एक aid defense system है वो multi-laid aid defense system हो जाएगा जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि कैसे इसराइल का aid defense system उनके डेविड सिरिंग system के साथ एक multi-laid aid defense system है जिसमें हर एक तरहे के target के लिए और हर अलग range की उपर target को intercept करने के लिए अलग-लग aid defense system है ऐसे ही हमारा भी multi-laid aid defense system होगा जिसमें काश missile defense system है QRSAM system है MRSAM system है और इसके साथ ही अभी XRSAM system के आजाने के साथ और S-400 missile defense system के आजाने के साथ हमारा system पूरी तरह एक multi-laid aid defense system हो जाएगा और इसके साथ ही हमारा जो ballistic missile defense system है वो ballistic missile से भी हमारी important cities को protect करेगा तो इन सबी system के मिल जाने के साथ हमारी देश को एक multi-laid aid defense system मिल जाएगा इस missile defense system को हाइदराबाद based defense search and development laboratory DRDL बना रही है जो की एक multi-disciplinary missile system बनाएगे जो की इंडिया की arm forces इस्तेमाल करेंगी इस missile defense system को इंडिनेर फोर्स के लिए बनाया जा रहा है DRDL के मताबक इंडिनेर फोर्स ने इसकी जो configuration DRDL ने ओफर की है उससे accept कर लिया है इसमें एक long range surface to air missile defense system बनाया जाएगा जो की air crafts, sea skimming, anti-ship missiles और ballistic missiles को उनकी terminal stage में intercept कर पाएगा DRDL ने बताया है कि जो XR SAM system होगा उसमें 350 km की range तक bombers और A-walks और mid air refiller जैसे बड़े और slow moving targets को engage करने के विल्टी होगी और इसके साथ ये 250 km की range की उपर maneuvering targets जैसे की fighter aircraft के size के target को engage कर पाएगी जे S-400 missile defense system की 48 N6E3 surface to air missile system जैसे ही एक missile का इस्तेमाल करेगी इसके साथ ही DRDL का ये भी कहना है कि XR SAM air missile weapon system stealth fighters और ballistic missiles को उनके terminal stage में engage कर पाएगा stealth fighter jets को engage करने की capability हमारे लिए बहुत जरूरी है क्योंकि चाइना अपने stealth fighter jets को हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है जिने intercept करने के लिए हमें ऐसे system की जरूरत है ये बहुत कम frequency वाले radar का इस्तेमाल करेगा जिससे कि ये stealth fighter jets को भी detect कर पाएगा इसके साथ ही ऐसी रिपोर्ट्स भी है कि चाइना शायद पाकिस्तान को भी ऐसे stealth fighter jets दे सकता है जिससे हमारे लिए एक ऐसा missile defense system होना बहुत जरूरी हो जाता है इसके साथ ही हमारे S-400 missile defense system में भी stealth fighter jets को रिडेक्ट करने की और engage करने की capability है इन साथ ही फीचर्स के साथ ही ये नया missile defense system S-400 missile defense system की टकरत का missile defense system हो जाएगा और इसके साथ ही ये इसराइल के डेविड सेलिंग missile defense system की comparable missile defense system होगा XR-7 air missile weapon system एक canister based transport table truck based launcher system होगा जाने की एक truck के उपर इसका launcher system लगाया जाएगा इसके साथ ही D.I.O. बहुत जल्द इस नई missile के ट्राइल्स को शुरू करने वाला है 2019 में ऐसी खबर थी कि अगले तीन सालों में इस missile defense system के ट्राइल शुरू कर दिये जाएगे लेकिन एक और खबर के मताबक ऐसी जानकारी थी कि 2020 में ही इसके developmental और engineering ट्राइल्स शुरू कर दिये जाएंगे जो कि शायर चल भी रहे हो जैसे कि करोना वायरस जाने के चाइनिस वायरस आया था तो उसके कारण हमारे बहुत सारे developmental प्रोग्राम्स डिले होए थे तो ऐसा हो सकता है कि इसमें भी कुछ देरी आई हो लेकिन हम ऐसा कह सकते हैं कि ये missile defense system पूरी speed के साथ develop किया जा रहा है और अगले कुछ सालों में ये पूरी तरेंड develop हो जाएगा इसके साथ ही इस missile defense system के उपर एक ऐसा जाम लगाया जा रहा था कि एकसर सेम में जो missile इस्तेमाल की जाएगी वो बराक 8 extended range missile defense system में इस्तेमाल की जाने वाली missile जैसी है जब दोनों सिस्टम में इस्तेमाल की जाने वाली missiles की फोटोस सामने आई तो defense community में बहुत सारे लोग ऐसी बाते करने लगे कि ये इसराइली missile की ही एक copy है तो चलिए बात कर लेते हैं कि क्या सच में ये missile उसकी ही copy है बराक 8 missile defense system एक dual pulse rocket motor वाली missile का इस्तेमाल करता है जिसमें एक additional booster लगाया गया है जिससे उसकी range 150 km तक बढ़ाई गई है लेकिन जहां पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर हमारी missile इसराइली missile की copy है तो हमारी missile उससे ज़्यादा range वाली क्यों है हमारी missile की claim range 350 km से लेकर 250 km तक है लेकिन वहीं बराक 8 की missile की range 150 km है लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि developmental cycle और cost को बचाने के लिए DRD ने MR SAM जा लाउंग range SAM की air frame का ही इस्तेमाल किया है जिसमें उन्होंने कुछ changes किये है भारत ने और इसराइल ने दोनोंने मिलकर MR SAM को develop किया है जिसे कि बराक 8 सिस्टम में लगाया गया है जिसे कि बराक 8 सिस्टम भी कहा जाता है हमारी नेवी ने 70 km की range वाली MR SAM को इंडक्ट किया है लेकिन जो बराक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है जिसे कि इसराइली Armed Forces ने इंडक्ट किया है उसमें कोई भी इंडियन डिवेल्ब्ड सिस्टम नहीं लगा हुआ है जैसे कि इसमें डूल पर्स रॉकिट मोटर भी इसराइली है और इसमें इंडियन नेविगेशन और दूसरे सिस्टम में नहीं लगे हुए है देखने में एकसर सैम और बराक एट एकसेंडर रेंज मिसाइल दोनों सेम लगते है लेकिन इन दोनों मिसाइल के जो इंटर्नल मेकैनिजम है वो बिलकुल अलग है इसमें जो डूल पल्स रॉकिट मोटर होगी और अडिशनल बूस्टर होगा और नैविगेशन और वारहेड होगा वो बिलकुल अलग होगा जैसे कि हमने पहले ही MR-SAM सिस्टम को इंड़क्ट कर लिया है जिसमें इंटिग्रेटर फेस्ट एरे रडार्स लगे होए हैं जैसे कि मल्टी मिशन रडार, मुबाइल टेक्टिकल रडार और मीडियम रेंज एफियू रडार तो ऐसे ही हमारे एकसर सिस्टम में भी ऐसे ही रडार का इस्तिमाल किया जाएगा और ये इंटिग्रेटर फेस्ट एरे रडार के साथ मिलकर काम कर पाएगा जो रडार सिस्टम MR-SAM के लिए पहले ही डिवैल्प किये जा चुके हैं उनी रडार का ये सिस्टम भी इस्तिमाल करेगा हमारी जो एकसर सैम मिसाइल होगी उसमें डियार डियो ने एक बड़े एर फ्रेम का इस्तिमाल किया है जिसमें ये ज़्यादा अडिशनल इंटरनल फ्यूड को कैरी कर पाएगा इसके साथ ही इसमें अपडेड़ नैविगेशन और कमार्ड गाइडेंस सिस्टम होगा जिससे ये मिसाइल अपने रडार सिस्टम के साथ कम्यूनिकेशन को बनाए रख सकेगी और इसके साथ ही इसमें एक बैटर डाटा लिंक इस्तिमाल किया जाएगा जो की बैटल मैनिमेंट सिस्टम और दूसरी मिसाइल के साथ मिलकर काम कर सकेगा इस सिस्टम के आज आने के बाद जो S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम और MR-SAM सिस्टम के बीच जो A-Defense सिस्टम का एक गैप रह जाता है उसको ये सिस्टम फिल करेगा ये 200 किलोमेटर की रेंज से लेकर 350 किलोमेटर की रेंज तक किसी भी टारगेट को इंटरसेप्ट कर पाएगा इसके साथ ही ये क्रूस मिसाइल को हिट करने की केविल्टी भी रखता है ये उन्हें इंटरसेप्ट भी कर पाएगा क्योंकि जो cruise missiles होती हैं वो बहुत नीचे उड़ती है जिसके कारण उन्हें intercept कर पाना बहुत बहुत मुश्किल होता है लेकिन ये system उसको intercept करने की capability भी रखेगा तो ये हमारे इंडेनियर्स missile defense system program को develop करने के लिए एक बहुत बड़ा कदम है और ऐसा हो सकता है कि इसका नय developmental trial इस साल में या अगले साल तक हो जाए तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूल लाइक और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जैह हैंदमन्दिमा